Hello friends, मैं मनु गुप्ता आपके अपने YouTube channel cook crazy पर आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज हम एक cornflakes की चाट बनाएंगे। बच्चे दूध के साथ cornflakes खाते खाते कई बार बोर हो जाते हैं, तो आज उन्हें हम एक चाट के रूप में cornflakes लाने की कोशिश करेंगे। इस चाट को हम स्प्राउट्स के साथ बनाएंगे। इसके लिए आइए हम Ingredients देख लेते हैं।
अगर आप भी चाहते हैं बाहर जैसा खाना अपने घर पर ही बनाना तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इसके बाद ये जो साइड में एक छोटी सी बेल आ रही है इसे ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि जो भी नया वीडियो अपलोड हो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।
ये एक बड़ा बाउल हमने cornflakes लिए हुए हैं, एक बाउल हमने ये स्प्राउट्स लिए हुए हैं। स्प्राउट्स बनाने के लिए साबुत मूंग को हमने रात भर पानी में भिगो कर रखा था। ओवरनाइट सोक करने के बाद उसे हम सुबह पानी को उसके ड्रेन कर देंगे और उसे एक मसलिन क्लॉथ में बांध करके छोड़ देंगे। टाइम टू टाइम उसे हम गीला करते रहेंगे ताकि उसमें हल्का सा मॉइस्चर बना रहे और उसमें लगभग एक दिन में स्प्राउट्स निकल आएंगे। ये हमने एक बड़ा आलू बॉईल करके डाइस में कट करके लिया हुआ है। एक बड़े प्याज को छोटे छोटे पीसेस में कट करके लिया है। ये एक टोमेटो जिसे हमने डी सीड करके कट किया हुआ है। अगर टोमेटो ज़्यादा जूसी ना हो तो आप उसको डी सीड ना करें, उसको डी सीड करने की तब ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर टोमेटो बहुत जूसी है तो उसे आप डी सीड ज़रूर करें, नहीं तो बहुत ही पानी पानी हो जाएगा। ये हमने थोड़ा सा हरा धनिया कट करके लिया हुआ है। 4 छोटे चम्मच हरे धनिया की चटनी है। ये चटनी केवल हरा धनिया और हरी मिर्च की है। 2 चम्मच हमने शहद लिया हुआ है। 2 चम्मच हमने नींबू का रस लिया है। ये 2 चम्मच चाट मसाला, 1 चम्मच काला नमक powder, common salt according to taste और ये 1 चम्मच रेड चिली पाउडर है। आइए अब इसे शुरू करते हैं। पहले इसमें हम ये कॉर्न डालेंगे। कॉर्न सारे cornflakes हमने एक ही साथ इसमें डाल दिए हैं। इसके बाद ये स्प्राउट्स, पोटैटो, पहले इन्हें थोड़ा मिक्स कर लेते हैं, नहीं तो बाद में एकदम से मिक्स करना मुश्किल हो जाएगा। ऑनियन, टोमेटो, इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। इन सभी को अच्छे से मिक्स करने के बाद तब इसमें हम अपनी सीजनिंग डालेंगे।
ये ग्रीन चटनी, अगर आपको ये आपको ज़्यादा पसंद है तो आप इसे थोड़ा ज़्यादा भी डाल सकते हैं। शहद, हरा धनिया, चाट मसाला, काला नमक। नमक थोड़ा कम ही डालें क्योंकि चटनी में ऑलरेडी नमक होता है। रेड चिली पाउडर, इसे आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। और लास्ट में लेमन जूस। बस इसे अब हमें मिक्स कर लेना है। ये मिक्स हो चुकी है और अब आपकी चाट ये तैयार है। इसे हमें बनाने के बाद बहुत ज़्यादा देर रखना नहीं है क्योंकि लेमन जूस और चटनी की वजह से बहुत गीली हो जाती है।
ये हमारी चाट बिल्कुल रेडी हो चुकी है। बस अब आप इसे सर्व कर सकते हैं। आप एक बार इस चाट को ज़रूर ट्राई करें और आपको कैसी लगी है हमें ज़रूर बताएं। हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। अगर आपको चाट पसंद आती है तो इसे दूसरों के साथ शेयर भी करें। हमारी फर्दर वीडियो देखने के लिए आप बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें और पीछे हमारी पिछली वीडियो देखने के लिए लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगी, उनसे आप हमारी पहले की वीडियोस भी देख सकते हैं। Thank you for watching.